प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो में हम संस्कृत में समास कर रहे हैं। समास शब्द कैसे बना है? समुपसर्ग पूर्वक अस धातु घ प्रत्यय, जिसे समास शब्द बना है। इसकी परिभाषा के दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बने एक शब्द को समास कहते हैं। संस्कृत में समर्थानाम अनेकेशाम पदानाम एक पदी भवत समासः। जैसे राज्ञः पुरुषः राजपुरुषः, तो ये राजपुरुषः ये समस्त पद है और राज्ञः पुरुषः ये विग्रह है कि इन दो पदों से जब एक शब्द बना है वो राजपुरुष है, तो ये क्या हुआ? ये समास। इसी प्रकार गंगायाः समीपम उपगंगम समस्त पद, इसकी परिभाषा एक से अधिक पदों का एक पद या शब्द बन जाना समस्त पद कहलाता है। जैसा कि अभी आपने ऊपर देखा है कि राज्ञः पुरुषः ये विग्रह करके लिखा हुआ था और इसका जो समस्त पद है वो क्या? राजपुरुषः, तो इसे हम क्या कहेंगे? समस्त पद। इसी प्रकार से गंगायाः समीपम ये इसका विग्रह हुआ और उपगंगम ये एक समस्त पद बना है। इस प्रकार समस्त पद के विषय में भी आप जानोगे। समास विग्रह के समास का विग्रह किसे कहते हैं? जब समस्त पद को अलग करके उसमें विभक्ति लगाई जाती है तो उसे समास विग्रह कहते हैं। जैसे कि ये ऊपर आपको बताया गया है कि राज्ञः पुरुषः ये क्या है? समास का विग्रह और इसका समस्त पद है राजपुरुषः। इसी प्रकार गंगायाः समीपम इसका जो समस्त पद है वो उपगंगम और विग्रह गंगायाः समीपम, इसमें विभक्ति के अनुसार इसको अलग किया गया है। इस प्रकार ये समास विग्रह के विषय में भी आप जानोगे। आगे समास के भेद। समास के मूल रूप से चार भेद हैं। समास के मूल रूप से चार भेद हैं: avyayibhav samas, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास। तत्पुरुष समास में दो प्रकार से, व्याधिकरण तत्पुरुष समास और समानाधिकरण तत्पुरुष समास। तो व्याधिकरण तत्पुरुष समास में विभक्ति तत्पुरुष समास, न्याय तत्पुरुष समास, उपपद तत्पुरुष समास। इसी प्रकार समानाधिकरण तत्पुरुष में कर्मधारय और द्विगु समास।
द्वंद्व समास में इतरेतर द्वंद्व समास, समाहार द्वंद्व समास, एक शेष द्वंद्व समास। इस प्रकार मूल रूप से तो हमारे चार समास हैं, लेकिन हम कर्मधारी और द्विगु समास को भी इसमें जोड़ देते हैं, जिससे हम छह प्रकार के समास मान लेते हैं। अब हम प्रारंभ कर रहे हैं avyayibhav samas के avyayibhav samas किसे कहते हैं, उसकी परिभाषा देखिए। जिस समास का पहला पद प्रधान होता है उसे avyayibhav samas कहते हैं। इसका पहला पद अव्यय या उपसर्ग होता है। इसमें समस्त पद नपुंसकलिंग एक वचन में रहता है। जैसे अनुरथम, ये नपुंसक पद है एक वचन में, तो इसका जो हम विग्रह करेंगे रथस्य पश्चात षष्ठी विभक्ति, उपगंगम गंगायाः समीपम। इसी प्रकार इसके अन्य उदाहरण देखिए जिसको हम विस्तार से देखेंगे। निम्नलिखित अर्थों में avyayibhav samas होता है। जैसे विभक्ति अर्थ में, तो सप्तमी विभक्ति के अर्थ में अधि अव्यय का प्रयोग होता है। अधि हरि, इसका विग्रह करेंगे हरौ इति, हिंदी में इसका अर्थ होगा हरि में। अध्यात्म, अध्यात्मम नपुंसक पद है। आत्मनि इति, आत्मा में। अधिगंगम, गंगायाम इति, गंगा में। दूसरा समीप अर्थ में avyayibhav samas के उदाहरण देखिए कि उप उपसर्ग का प्रयोग होता है तथा विग्रह करते समय षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे उपगंगम, गंगायाः समीपम, गंगा के पास। उपगु, गोह समीपम, गाय के पास। उपवधु, वधवः समीपम, वधु के समीप। इसी प्रकार इसके अन्य उदाहरण उपकृष्णम, कृष्णस्य समीपम, कृष्ण के पास। उपगृहम, इनका विग्रह आप कर सकते हो। उपवृक्षम, उपतटम, उपाश्वम, उपवनम, उपगजम, उपपुस्तकम, उपकार्यालयम आदि। avyayibhav samas नंबर तीन, समृद्धि के अर्थ में सुअव्यय का प्रयोग किया जाता है तथा विग्रह करते समय षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे समुद्रम, सुमद्रम मद्राणाम समृद्धि, मद्र देशवासियों की समृद्धि। इसी प्रकार सुभारतम भारतानाम समृद्धि, भारत देशवासियों की समृद्धि। नंबर चार, वृद्धि के अर्थ में avyayibhav समास वी जमा रिद्धि, व्यरिद्धि के अर्थ में अर्थात रिद्धि के अभाव में दुर उपसर्ग का प्रयोग होता है तथा विग्रह षष्ठी विभक्ति में होता है। जैसे दुर्यवनम, यवना नाम व्यरिद्धि, यवनों का ऐश्वर्य लोप। दुर्पांचालम, पंचालानाम व्यरिद्धि, पांचालों का ऐश्वर्य लोप। इसी प्रकार नंबर पांच, अभाव अर्थ में avyayibhav samas संबंधित वस्तु के अभाव में निरुपसर्ग का प्रयोग होता है तथा विग्रह षष्ठी विभक्ति में होता है। प्रथम शब्द का पहला अक्षर क, ख तथा प, फ होने पर निर को निश हो जाता है। जैसे निष्कंटकम, कंटका नाम अभाव है, हिंदी में अर्थ होगा कंटकों का अभाव। निर्जनम, जना नाम अभाव, लोगों का अभाव अर्थात सुनसान। निःशंकम, शंका नाम अभाव है, संशय का अभाव। इसी प्रकार अन्य उदाहरण निर्धनम, निर्जलम, आप इनका विग्रह कर सकते हो। निर्मनुष्यम, निर्विघ्नम, निर्मक्षिकम, मक्षिका नाम अभाव, इसका विग्रह बनेगा। इसी प्रकार नंबर छह, नाश अर्थ में avyayibhav samas अति उपसर्ग का प्रयोग और विग्रह में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। जैसे अति यौवनम, यौवनस्य अत्यः, जवानी का बीतना। अति हिमम, हिमस्य अत्यः, हिम की समाप्ति। अव्ययभाव नंबर सात, शब्द प्रादुर्भाव अर्थ में, शब्द का प्रकाश अर्थ में इति अव्यय का प्रयोग और विग्रह षष्ठी विभक्ति में होता है। जैसे इति हरि, हरि शब्दस्य प्रकाशः, हरि नाम का उच्चारण। इति भारतम, भारत शब्दस्य प्रकाशः, भारत शब्द का उच्चारण।
नंबर आठ, पश्चात अर्थ में अव्ययीभाव समास। अनु उपसर्ग का प्रयोग व विग्रह षष्ठी विभक्ति में होता है, जैसे अनुहरि, हरेः पश्चात, हरि के पीछे। अनुशंभु, शंभोः पश्चात, शंभु के पीछे। अनवक्ष्मम, अक्षणों पश्चात, आंखों के पीछे। अनुविष्णु, विष्णोः पश्चात, विष्णु के पीछे। अनुरथम, रथस्य पश्चात, रथ के पीछे। अनुलतम, लतायाः पश्चात, लता के पीछे। अनुगणेशम, गणेशस्य पश्चात, गणेश के पीछे। नंबर नौ, योग्यता के अर्थ में avyayibhav samas. अनु उपसर्ग का प्रयोग और विग्रह षष्ठी विभक्ति में होता है, जैसे अनुरूपम, रूपस्य योग्यम, रूप के योग्य। अनुगुणम, गुणानाम योग्यम, गुणों के योग्य। नंबर दस, विप्सा अर्थ में अर्थात दोहराना अर्थ में avyayibhav samas. प्रति उपसर्ग का प्रयोग और विग्रह में द्वितीया या सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है, जैसे प्रतिदिनम, दिनम दिनम या दिने दिने इति, हर दिन। प्रत्येकम, एकम एकम या एके एके इति, प्रत्येक। प्रतिदिशम, दिक दिक या दिशि दिशि इति, हर दिशा। इसी प्रकार अन्य उदाहरण है प्रतिपादम, जिनका विग्रह कर सकते हो द्वितीय और सप्तमी विभक्ति में, प्रतिमासम, प्रत्याहम, प्रतिगृहम आदि। क्रम संख्या ग्यारह, अनतिक्रम्य, अतिक्रमण का उल्लंघन न करने के अर्थ में avyayibhav samas. यथा अव्यय का प्रयोग और विग्रह द्वितीय विभक्ति में होता है, जैसे यथाशक्ति, शक्तिम अनतिक्रम्य, शक्ति के अनुसार। यथामति, मतिम अनतिक्रम्य, मति के अनुसार। यथाविधि, विधिम अनतिक्रम्य, विधि के अनुसार। यथेच्छम, इच्छाम अनतिक्रम्य, इच्छा के अनुसार। इसी प्रकार अन्य उदाहरण यथाशास्त्रम, यथाक्रमम, यथाबलम, यथाकुलम, यथापूर्वम, यथामर्यादम, यथास्थानम आदि। क्रम संख्या बारह, सादृश्य अर्थ में अव्ययीभाव समास, समानता अर्थ में और विग्रह षष्ठी विभक्ति में होता है, जैसे स हरि, हरे सादृश्यम, हरि की समानता। क्रम संख्या तेरह, अनुपूर्व अर्थ में अव्ययीभाव समास, क्रम अर्थ में और विग्रह षष्ठी विभक्ति में होता है, जैसे अनुज्येष्ठम ज्येष्ठस्य आनुपूर्वेण, बड़े के क्रम से। अनुवर्णम वर्णस्य आनुपूर्वेण, वर्ण के क्रमानुसार। अनुक्रमम क्रमस्य आनुपूर्वेण, क्रम के अनुसार बारी बारी। क्रम संख्या चौदह, योग पद एक साथ अर्थ में अव्ययीभाव समास, सह तथा स अव्यय का प्रयोग और विग्रह तृतीय विभक्ति में होता है, जैसे सहचक्रम या सचक्रम, तो इसका विग्रह बनेगा चक्रेण युगपद या युगपत, चक्र के साथ। सहर्षम हर्षेण युगपत, खुशी के साथ। सलज्जम लज्जया युगपत, लज्जा के साथ। क्रम संख्या पंद्रह, संपदा या संपत्ति के अर्थ में अव्ययीभाव समास, स अव्यय का प्रयोग और विग्रह षष्ठी विभक्ति में होता है, जैसे सक्षत्रम क्षत्राणाम संपत्ति, क्षत्रियों की संपत्ति। समद्रम मद्राणाम संपत्ति, मद्रवासियों की संपत्ति। क्रम संख्या सोलह, साकल्य संपूर्णता के अर्थ में अव्ययीभाव समास, स अव्यय का प्रयोग व विग्रह द्वितीया विभक्ति में होता है, जैसे सतृणम तृणम अपि अपरित्यज्य, तिनकों सहित। सभूसम भूसम अपि अपरित्यज्य, फूस सहित। इसी प्रकार क्रम संख्या सत्रह, पर्यंत अंत तक अर्थ में अव्ययीभाव समास, स अव्यय का प्रयोग व विग्रह प्रथमा विभक्ति में होता है, जैसे साग्नि अग्नि ग्रंथ पर्यंतम, अग्नि सूक्त तक। स महाभाष्यम महाभाष्य पर्यंतम, महाभाष्य ग्रंथ तक। क्रम संख्या अठारह, मर्यादा अर्थात सीमा तथा अभिविधि अर्थात तक अर्थ में अव्ययीभाव समास।
आ के साथ विकल्प से अव्ययीभाव समास होता है और अलग अलग विभक्तियों में विग्रह होता है, जैसे आमुक्ति ही आमुक्ते मोक्ष प्राप्ति तक, आमरणम आमरणात् मौत तक, आजीवनम आजीवनात् जीवन भर, आसमुद्रम आसमुद्रेभ्यः या समुद्रम यावत समुद्र तक। क्रम संख्या 19 सहित के अर्थ में अव्ययीभाव समास, स अव्यय का प्रयोग व विग्रह तृतीया विभक्ति में होता है, जैसे सचित्रम चित्रेण सहितम चित्र के साथ, समित्रम मित्रेण सहितम मित्र के साथ, सधनम धनेन सहितम धन सहित, शास्त्रम अस्त्रेण सहितम अस्त्र सहित। इसी प्रकार क्रम संख्या बीस अक्षी के साथ समास प्रति, पर, सम तथा अनु उपसर्ग के साथ अव्ययीभाव समास होता है और यह इस प्रकार है। प्रत्यक्षम अक्षणः समक्षम आंखों के सामने, परोक्षम अक्षणः परम आंखों के पीछे, समक्षम अक्षणः समक्षम आंखों के सामने, अन्वक्षम अक्षणः पश्चात आंखों के बाद। तो इस प्रकार ये अव्ययीभाव समास जिसके क्रम संख्या एक से बीस तक जो भाग आपको बताए गए हैं, ये हमारा अव्ययीभाव समास पूरा हुआ। आगे तत्पुरुष समास करेंगे।